कैसे करते हैं, तो इसके कुछ प्री डिटरमाइन स्टेप होते हैं, हमको वही स्टेप फॉलो करने पड़ते हैं। तो सबसे पहला स्टेप होता है आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रॉब्लम एरिया, ठीक है। दूसरा हमारा स्टेप होता है इसमें स्पेसिफिकेशन ऑफ टारगेट बिहेवियर। ये स्टेप आपको याद करने पड़ेंगे, ये स्टेप ऐसे कैसे लिखने पड़ेंगे वहाँ पे। कलेक्शन, तीसरा स्टेप होता है collection of base line data, ठीक है। चौथा स्टेप होता है इसका application of problem in treatment. पांचवा होता है प्रायोरिटीज फॉर ट्रीटमेंट। छठा होता है a theoretical model of the stress process, ठीक है। अब कोई बोलेगा कि मैं ये diagnosis कितने स्टेप क्यों करूं, सीधे करूं, सीधे diagnosis नहीं कर दूं। आपको पता होना चाहिए Social work जो है एक प्रोफेशनल, ठीक है, प्रोफेशन है, ठीक है। तो उसमें कहना चाहिए प्रोफेशनल सर्विस है, एक्सपर्टाइज है, ठीक है। तो ऑब्वियस इसके कोई कोड ऑफ कंडक्ट भी होंगे, ठीक है। जो कोड ऑफ कंडक्ट है वो पहले से प्री डिटरमाइन है, ठीक है। और उन प्री डिटरमाइन कौन कंडक्ट हैं इन्होंने बनाया कि ये diagnosis की प्रोसेस होती है। इससे फ़ायदा होता है आपको कोई स्टेप छूटेगा नहीं। अब मैं इसको डिफाइन करता हूँ। सबसे पहले आइडेंटिफाई करो प्रॉब्लम एरिया का। ये इंडिविजुअल आपके पास आया, इसको क्या प्रॉब्लम है, इसको आइडेंटिफाई उसका एरिया करना है, ठीक है। फिर हमें क्या करना है, टारगेट बिहेवियर, ठीक है, वो उसकी प्रॉब्लम किस उसके बिहेवियर से है, ठीक है, कौन सा बिहेवियर उसका उस प्रॉब्लम को टैप कर रहा है। फिर कलेक्शन ऑफ बेसलाइन डाटा, फिर हम बेसलाइन डाटा बनाएंगे कि ये ये प्रॉब्लम हो रही है इंडिविजुअल को ये ये बिहेवियर से। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, application of problem in treatment, ठीक है, उस प्रॉब्लम में क्या क्या ट्रीटमेंट होगा, ट्रीटमेंट अभी मैं आगे बताऊंगा। प्रायोरिटीज़ ऑफ ट्रीटमेंट, कौन सा ट्रीटमेंट पहले देना है, पहले उसको काउंसलिंग करनी है, ठीक है, या पहले उससे क्वेश्चनिंग करनी है, क्वेश्चन कैसे करना है, closed question, open question, counselling करनी है, ठीक है, या उसे किसी ग्रुप में डालना है, या किसी उसको इन्वायरमेंट चेंज कर देना है उसका, ठीक है। तो प्रायोरिटीज़ अलग अलग ट्रीटमेंट की होती हैं। फिर क्या है, उसके बाद हम देखेंगे कि थ्योरेटिकली मॉडल कौन सा स्ट्रेस प्रोसेस का वहाँ पे अप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो अब diagnosis को ये स्टेप लिखने फिर डिफाइन करना है। तो टाइप्स क्या होते हैं diagnosis के, ठीक है। तो diagnosis के टाइप क्या होते हैं, तीन तरह की जनरली diagnosis होती है। पहली होती है इटियोलॉजिकल diagnosis, दूसरी होती है क्लिनिकल diagnosis, तीसरी होती है डायनामिक diagnosis, ठीक है। ये तीनों आपको लिखनी है। इथियोलॉजिकल का मतलब होता है उसकी हिस्ट्री से हम उस प्रॉब्लम की क्या करते हैं, हिस्ट्री को जानने की कोशिश करते हैं कि प्रॉब्लम कहाँ से ओरिजिनेट हुई, ठीक है। उस हिस्ट्री से हम उसके बच बचपन के बारे में पूछेंगे क्लाइंट के, बचपन में क्या हुआ, तो वहाँ से हम उसकी हिस्ट्री उठाएंगे प्रॉब्लम की, ठीक है। क्लिनिकल में क्या होता है, हम उसके अडेप्टिव और कॉपिंग फंक्शन को चेक करते हैं, ठीक है, किससे वो अडेप्टेड है, क्या वो कोप अप कर रहा है, ठीक है, उसकी परफॉर्मेंस क्या है इन्वायरमेंट और उसके इंडिविजुअल के हिमसेल्फ में। डायनामिक diagnosis में हम क्या करते हैं, ये जिसकी ज़रूरत सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि ये जो होता है करंट करंट प्रॉब्लम पे होता है, ठीक है, अभी मैं उसकी क्या प्रॉब्लम है, हिस्ट्री को नहीं देखते, ठीक है। और Social case work का सबसे ज़्यादा यूज होता है डायनामिक diagnosis में, क्योंकि इसी में ये हम क्या करते हैं, उसके इन्वायरमेंट में, ठीक है, मॉडिफिकेशन करते हैं। कैसा मॉडिफिकेशन करते हैं, डायनामिक मॉडिफिकेशन करते हैं उसकी, ठीक है। उसकी इमीडिएट इन्वायरमेंट की सिचुएशन होती है उसको हम एम्पलीफाई करते हैं, ठीक है। प्रॉब्लम का एरिया क्या है, क्या क्या फैक्टर है, उसकी फिजिबिलिटी क्या होती है, ठीक है, एक्सेसिबिलिटी क्या है, सॉल्यूशन क्या है, रिक्वायरमेंट क्या है। तो ये सारी चीज़ें बहुत डायनामिक हैं, इसलिए डायनामिक के अंदर आती हैं। Social case work में सबसे ज़्यादा यही यूज़ होती है, ठीक है। तो ये होगा टाइप्स ऑफ diagnosis. अब हम पढ़ेंगे सोशल ट्रीटमेंट क्या होता है। diagnosis पढ़ ली हमने, अब हम पढ़ेंगे ट्रीटमेंट क्या क्या होता है। तो ट्रीटमेंट के भी कुछ स्टेप होते हैं। तो इसमें एक साइंटिस्ट थे हमारे हैमिल्टन, ठीक है, उन्होंने बताया था, हैमिल्टन ने बताया था कि it is a sum of total of all activity and service directed toward the helping an individual with a problem, ठीक है। तो ट्रीटमेंट क्या है, कुछ नहीं, एक सम ऑफ एक्टिविटी है, ठीक है, और सर्विस क्या क्या हम उसको प्रोवाइड करने वाले हैं, ठीक है, जो डायरेक्टेड है टूवर्ड्स हेल्पिंग एन इंडिविजुअल, क्योंकि हम उसकी इंडिविजुअल की हेल्प करने के लिए तो हम वो कर रहे हैं क्या, ट्रीटमेंट विथ ए प्रॉब्लम। तो ये हैमिल्टन ने बोला था, तो आप वहाँ पे लिखोगे। अब मैं बताता हूँ आपको क्या क्या स्टेप होते हैं ट्रीटमेंट के और इस क्वेश्चन के आने के पूरे चांसेस हैं इस बार, ठीक है। स्टेप इसे मिटाता हूँ फिर बताता हूँ, लंबा है। तो ट्रीटमेंट में पहला जो स्टेप होता है वो होता है प्रीलिमिनरी स्टेज, ठीक है। इसमें हम क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं इशू को, क्या क्या इशू है, ठीक है, अंडरस्टैंड करते हैं हम प्रॉब्लम को, ठीक है। फिर और क्या करते हैं इसमें हम Compatibility between problem and resources, ठीक है, ये चेक करते हैं। और क्या चेक करते हैं, सूटेबिलिटी चेक करते हैं, ठीक है। फिर सेकंड स्टेज में होता है रोल क्लेरिफिकेशन। रोल क्लेरिफिकेशन में क्या होता है कि जो क्लाइंट आ रहा है, ठीक है ना, उसका क्या रोल होगा और जो सोशल वर्कर क्या होगा उसका क्या रोल होगा, ठीक है, ये हम डिफाइन करते हैं। तीसरे स्टेप में करते हैं प्राइमरी कॉन्टैक्ट, ठीक है। कॉन्टैक्ट में क्या करेंगे, रैपिड बिल्डिंग करेंगे, मैंने पहले ही बताया है, ठीक है। उससे ऐसे रिलेशन बनाएंगे जो वो खुल के आपके सामने आए, ठीक है, रैपिड बिल्डिंग होएगी। और क्या हो सकता है प्राइमरी में कॉन्टैक्ट में, ओरल कॉन्टैक्ट भी हो सकते हैं और रिटन कॉन्टैक्ट भी हो सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद आएगा इवेल्युएशन। इवेल्युएशन कैसे कर सकते हैं हम, क्लाइंट का असेसमेंट करेंगे इसमें, ठीक है, और क्या करेंगे, प्रॉब्लम को एनालिसिस करेंगे। फिर इवेल्युएशन के बाद आएगा आपका ट्रीटमेंट के ऑब्जेक्टिव। ये भी स्टेप जो है प्री डिटरमाइन है, आपको यही फॉलो करने पड़ेंगे। फिर उसके बाद आएगा आपका फॉर्मुलेटिंग ट्रीटमेंट प्लान, ठीक है। ये जो प्लान दो तरीका हो सकता है, पर्सन सेंटर्ड हो सकता है और आपने जो एक सिस्टम बनाया है, आपका जो सिस्टम है वो सेंटर्ड हो सकता है, ठीक है। इसके नीचे के स्टेप अब आगे बताता हूँ आपको, ये कंटिन्यू ही रहेगा, ठीक है। फॉर्मुलेटिंग ट्रीटमेंट प्लान, उसके बाद क्या आपका आता है, प्रिपरेशन ऑफ एक्चुअल ट्रीटमेंट। बहुत बोरिंग चीज़ है लेकिन याद करनी पड़ेगी ऐसी स्टेप। इस स्टेप में क्या होगा, एक्चुअल ट्रीटमेंट कैसे करोगे, आपकी रिसोर्स की अवेलेबिलिटी क्या है, ठीक है, ये डिसाइड करेगा। और क्या डिसाइड करेगा एक्चुअल ट्रीटमेंट, जो आपने इंफॉर्मेशन कलेक्ट करी है क्लाइंट से, ठीक है ना, वो काम आएगी एक्चुअल ट्रीटमेंट में। उसके बाद आता है आपका मॉनिटरिंग एंड असेसमेंट, ठीक है। मॉनिटरिंग असेसमेंट में क्या करोगे आप, फीडबैक लोगे, ठीक है, बिना फीडबैक के कुछ नहीं हो सकता। और फीडबैक लेने के बाद क्या करेक्टिव एक्शन भी कर सकते हो, कुछ रह गया हो, ठीक है। उसके बाद लास्ट स्टेप आपका फॉलोअप होगा, follow up and terminating of therapeutic relationship, ठीक है। अब उसके बाद आप अपने रिलेशनशिप उससे ब्रेक कर दोगे, मतलब आप उसे अब आप ठीक हो गए, अब आप जा सकते हो अपने रास्ते, आपका इन्वायरमेंट मॉडिफाई हो चुका है। तो ये ट्रीटमेंट की सारी प्रोसेस याद करनी पड़ेंगी, जो नाम है उनको वैसे वैसे डिफाइन कर देंगे। तो ये हो गई Social work की ट्रीटमेंट, ठीक है। अब लास्ट एक मॉडल बच रहा है इस चैप्टर में, वह है स्ट्रेस प्रोसेस, ठीक है। इसको कैसे दूर करेंगे, तो दो तीन मिनट का है, इसको मैं बताता हूँ आपको। तो theoretical model of stress process का क्या है, तो एक मॉडल बना दे रहा हूँ, ये आपको वैसा वैसा वहाँ पे उतार देना है, ठीक है। यहाँ पे क्या आता है, इस साइड में आते हैं सारे स्ट्रेसर, जिससे हमें स्ट्रेस आता है, ठीक है। एक इधर ब्लॉक बना देता हूँ, इसमें आते हैं रिसोर्सेस, ये मॉडल पूछ सकते हो, ठीक है। स्ट्रेसर्स में टाइप्स लिख दो आप, कौन कौन से टाइप हो सकते हैं। इन्वायरमेंट से स्ट्रेस आ सकता है आपको, ठीक है। सोसाइटी से आ सकता है तो सोशल स्ट्रेस हो सकता है। और कौन सा हो सकता है, साइको सोशल, आपके दिमाग की फितूर से भी आपको स्ट्रेस आ सकता है, साइको सोशल स्ट्रेस हो गया, ठीक है। अब क्या है, डायमेंशन। डायमेंशन क्या क्या हो सकती है उसकी, उसकी आप इंटेंसिटी नापो, ठीक है, आप उसकी ड्यूरेशन नाप सकते हो, कितनी बार हो रहा है, ठीक है। और प्रेडिक्टेबिलिटी मैंने बोल दिया है, यहाँ समझ में नहीं आ रहा तो सुन के लिख लेना कॉपी में। रिसोर्सेज क्या क्या हो सकते हैं, फिजिकल रिसोर्सेज में क्या हो सकता है, मनी सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये करता है, मेडिकल, ठीक है, ये प्रॉब्लम हो सकती है। पर्सन को क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है, उसकी स्किल से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, कोपिंग बिहेवियर से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। सोशल प्रॉब्लम क्या हो सकती है, सोशल प्रॉब्लम हो सकती है प्रोफेशनल, उसको हेल्प चाहिए या तो, ठीक है, या नेटवर्क, सपोर्ट नेटवर्क, हर आदमी को चाहिए कि कोई ना कोई उससे बात करे, कोई ना कोई उसकी प्रॉब्लम को समझे, ठीक है। तो नेटवर्क्स वहाँ पे आ गए। तो अगर हम इन दोनों चीज़ों को देखें, ठीक है, तो ये करते हैं पर्सन के करेक्टरिस्टिक को डिफाइन करते हैं। पर्सन के करेक्टरिस्टिक्स को कैसे डिफाइन करेंगे, ये ये क्या करते हैं, पर्सन की साइको, ठीक है, नहीं physiological, psychological, P S Y C H O L O G I C A L और कल्चरल, ठीक है, ये तीन तरह के बिहेवियर उसके डिसाइड करते हैं, ठीक है। और इसी से क्या होता है, स्ट्रेस अप्रेजल, ठीक है। अप्रेजल का मतलब होता है मूल्यांकन, और स्ट्रेस का अप्रेजल कैसे करेंगे हम, तीन तरीकों चार तरीकों से। उसकी फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स, ठीक है, ये रिस्पॉन्स उसका क्या है, इससे हम अप्रेजल करेंगे, मूल्यांकन करेंगे, मतलब उसका स्ट्रेस किस तरीके का है। दूसरा उसके बिहेवियर से पता लगा सकते हैं कि उसका स्ट्रेस किस तरीका है, उसका इमोशनल रिस्पॉन्स क्या है, ठीक है, इससे पता लगा सकते हैं, और कॉग्निटिव रिस्पॉन्स क्या है, ठीक है। तो इससे हमें पता चल जा रहा है कि उसका स्ट्रेस कैसा है। मैं फिर से समराइज कर देता हूँ, स्ट्रेसर क्या हो सकते हैं, उसका इन्वायरमेंट हो सकता है, सोशल साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम हो सकती है, डायमेंशन क्या हो सकती है स्ट्रेस की, कितनी इंटेंसिटी है, क्या ड्यूरेशन है, प्रेडिक्टेबिलिटी, अब कब आएगा उसे स्ट्रेस, ठीक है, resources, money, medical, skill capacity, support network, ये सारे रिसोर्सेज हो गए। ये दोनों चीज़ें मिलकर उसके पर्सनल करेक्टरिस्टिक को डिफाइन करती हैं। करेक्टरिस्टिक तीन तरीके का, कौन सा, फिजियोलॉजिकल, साइकोसोशल एंड कल्चरल। और जब इनका हम अप्रेजल करेंगे, वो कैसे करेंगे, उसके साइकोलॉजिकल रिस्पॉन्स से, क्या रिस्पॉन्स दे रहा है, उसका बिहेवियर रिस्पॉन्स है, इमोशनल रिस्पॉन्स है, कॉग्निटिव रिस्पॉन्स है। तो ये पूरा मॉडल हो गया theoretical model of stress process, ठीक है। तो ये यहाँ पे ये वीडियो मैं एंड कर रहा हूँ। सब्सक्राइब करो eAcademy को। Thank you very much.